हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj, आपके लिए लाता हूं नई नई जानकारी Vastu Shastra के लिए। जी हाँ साथियों, पेड़ पौधों की दुनिया में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में Vastu Shastra में, ज्योतिष में और बहुत सारे विज्ञानों में तरह तरह के बातें की गई हैं। कुछ पौधे ऐसे बताए गए हैं शास्त्र में, Vastu Shastra में, कि जो वास्तु के हिसाब से नकारात्मक श्रेणी में आते हैं। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं चंपा के पौधे की। बहुत ज़्यादा कॉमन है पौधा, जगह जगह आपको लगा मिल जाएगा और इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, जबकि इसके ऊपर कोई बहुत ज़्यादा पत्ते नहीं होते। और नॉर्मली इसको जो है इंटरनेशनली plumeria के नाम से जाना जाता है, P L U M E R I A. ये जो पौधा है ब्राज़ील में होता है, यूएस में होता है, मैक्सिको में, कैरेबियन में होता है और अब इंडिया में और इंडियन कॉन्टिनेंट में भी बहुत जगह पर पाया जाता है। शो के लिए बहुत अच्छा पौधा, लेकिन ज़बरदस्त कंट्रोवर्सी, बहुत ज़्यादा इसके पीछे खींचातानी चलती है। क्या सच क्या झूठ इस पौधे के बारे में, आइए आज हम करते हैं डिस्कस।
देश विदेश में Dr Anand Bhardwaj एक पॉपुलर सेलिब्रिटी के रूप में अपनी पहचान बना चुके हैं। डॉक्टर भारद्वाज विश्व के highest qualified Vastu consultant. Vastu consultancy के क्षेत्र में विभिन्न संस्थाओं, मंत्रियों, विशिष्ट व्यक्तियों, अधिकारियों और संतों से 200 से भी ज्यादा अवार्ड से सम्मानित और सुशोभित। Dr Anand Bhardwaj यानी Vastu Shastra के एनसाइक्लोपीडिया।
साथियों, हम बात कर रहे हैं आज चंपा के पौधे के बारे में। चंपा का पौधा हमारे समाज में, हमारी दुनिया में बहुत ज़्यादा आ चुका है और आमतौर पे आप देखते हैं कि जगह-जगह पर कोठियों में, जो सामाजिक स्थल होते हैं वहाँ पर, मंदिरों में, पार्क में, हर जगह पर आपको ये पौधा लगा हुआ दिखाई दे देगा। ये जो पौधा है ये सिक्सटीज़ के अंदर यहाँ पर आया था, इंडिया में आया था, उससे पहले बहुत से दूसरे कंट्रीज़ में था और अब बहुत कॉमन हो गया। साथियों, इसकी अगर छोटी सी एक डंडी, छोटी सी इसकी लकड़ी अगर कहीं पर लगा दी जाए तो वही हरी हो जाती है, वही चल पड़ती है। बहुत ज़्यादा पत्ते इसके ऊपर नहीं आते, बहुत ज़्यादा घना पौधा नहीं होता ये, और इसमें से निकलता है बहुत ज़्यादा गाढ़ा दूध। जी हाँ, दूध आने की वजह से, क्योंकि इसमें से दूध जैसा सब्सटेंस निकलता है, तो ये उस कैटेगरी में आ जाता है जिस कैटेगरी में वास्तव में हम पौधों को मना करते हैं कि जिसमें से दूध निकलता हो उन पौधों को नहीं लगाना चाहिए। पर आपको जानकर हैरानी होगी कि ऐसे तो कम से कम 70% पौधे ऐसे हैं जिनके अंदर से जो है ऐसा मिल्की सब्सटेंस निकलता है। किसी में जो है ये जो ऊजिंग होती है, ये जो ऊज करता है मिल्की सब्सटेंस, ये बहुत ज़्यादा होता है, किसी में बहुत कम होता है। लेकिन जो बहुत ज़्यादा दूध जो होता है, गाढ़ा दूध निकलता है जिन पौधों में से, उनको वास्तव से अच्छा नहीं माना जाता। जैसे कि आपने सुना होगा रबड़ का पौधा, रबड़ के पौधे में बहुत ज़्यादा गाढ़ा दूध निकलता है। इसी तरह से ये जो चंपा का पौधा, इसमें से बहुत गाढ़ा दूध निकलता है, लेकिन ये जो दूध निकलने की जो टेंडेंसी है बहुत कम जो है, उजाड़ जैसे इसके पेड़ की स्ट्रक्चर होने की टेंडेंसी है, ये इसको नेगेटिव पौधे की कैटेगरी में लाके खड़ा कर देती है। लेकिन ध्यान देना, इसके साथ साथ इसके अंदर कुछ ऐसे गुण हैं जो कि इसको पॉजिटिविटी भी प्रदान करते हैं। जैसे इसके ऊपर एक वाइट कलर का फूल खिलता है, और भी कलर के होते हैं, लाइट येलो होता है, लाइट पिंक भी आता है इसके ऊपर, कई वैरायटी हैं इसकी। तो वो जो फूल आता है वो देवी देवताओं पर मंदिर में चढ़ाने के काम भी आता है साथियों, बहुत अच्छी खुशबू आती है इसमें से। अब यहाँ पर हम जो है एनालाइज करेंगे दो तरह के पौधे जिनमें से दूध निकलता है प्लस उसमें कांटे होते हैं, वो सब के सब जो है वो सब के सब हमारे कैक्टस ग्रुप के मेंबर होते हैं और उनके फूलों में कोई स्मेल नहीं होती, कोई खुशबू नहीं आती। ये एक ऐसा पौधा है जिसमें से दूध तो निकलता है लेकिन पौधे में से, इसके फूल में से खुशबू आती है और ये देवी देवताओं पर चढ़ाया भी जाता है। ये दो इसके अंदर जो है परस्पर विरोधी इसके अंदर दो गुण आते हैं। लेकिन हमने ऐसा देखा है कि जब हम इसको सेंसर से, स्कैनर से चेक करते हैं तो इसके अंदर से कोई बहुत विशेष जो है नेगेटिविटी नहीं निकलती। अब क्या होगा, अब आप सोचेंगे भारद्वाज जी आपने तो हमें फंसा दिया, ना इधर का रखा ना इधर का रखा। कभी कहते हैं कि आप ये बहुत अच्छा पौधा होता है, इसके खुशबू के फूल बहुत अच्छे होते हैं, खुशबू आती है, मंदिर में चढ़ाया जाता है। कभी कहते हैं आपकी इसमें से गाढ़ा गाढ़ा दूध निकलता है और ये जो है अच्छा पौधा नहीं होता। अब कैसे निष्कर्ष निकालें? जी हाँ, ऐसे पौधे जो दूध निकालते हैं वो नेगेटिव कैटेगरी में आते हैं और जो जिनके अंदर खुशबूदार फूल होते हैं वो सब आते हैं पॉजिटिव कैटेगरी में। तो इन पौधों को जो मेरा मानना है और जैसे मैं यूज़ करता हूँ, इनको जो है कोशिश करें कि अपने घर आंगन के अंदर बेडरूम के आसपास कहीं पर ऐसी जगह पर ना लगाएं जो कि हमारे रिहाइश के, हमारे जहाँ पर हमारा उठना बैठना खाना पीना चलना फिरना है उसके अंदर ना आए। जैसे सेमी इंडोर के लिए बहुत बार यूज़ करते हैं। अगर आपको चंपा का पौधा लगाना है तो निष्कर्ष ये निकलता है, कंक्लूजन ये निकलता है कि चंपा का पौधा आप अपने घर के जो आउट कोर्टयार्ड होता है, आगे पीछे का कोर्टयार्ड होता है, वहाँ या रोड साइड में आप इसको लगा सकते हैं। कोई इसका कोई बहुत ज़्यादा गंभीर प्रभाव नहीं पड़ता। जब तक ये पौधा आप जो है इसको तोड़ेंगे नहीं, इसमें से दूध नहीं निकलेगा और जब तक ये आपकी स्किन के ऊपर नहीं लगेगा तब तक इसमें कोई नेगेटिविटी नहीं होती। जैसे कि आग का पौधा आपने देखा होगा, आग का पौधा घर में नहीं लगाया करते थे पुराने टाइम में, लेकिन जब खेतों में आग के पौधे होते थे, लोग बच्चे खेलते थे खेतों में, और अगर आग का पत्ता थोड़ा सा कहीं पर लग जाता था, उसका दूध लग जाता था, तो उसको जल्दी से धोते थे कि हाथ जल जाएगा, ऐसे कहा करते थे, क्योंकि उसका जो सब्सटेंस होता है वो बहुत ज़्यादा हाईली एल्कलाइन होता है और वो कई बार जो है स्किन के बॉडी सेल्स को डैमेज करने की कैपेसिटी रखता है। शायद यही कारण रहा होगा जिसकी वजह से दूध वाले पौधों को हमारे जो है वास्तु वैज्ञानिकों ने अलग कर दिया रिहाइश से। तो लगाइए, खूब लगाइए पौधे, घर के बाहर लगाइए, आउट कोर्टयार्ड में लगाइए, बाहर के गार्डन में लगाइए, रोड साइड में लगाइए, पर कोशिश करो कि अपने घर के अंदर अगर आपने कोई Courtyard बना रखा है, कोई छोटा गार्डन अंदर बना रखा है, या सेमी इंडोर के रूप में इस पौधे को अवॉइड करें। मुझे लगता है मैं आपको उस सवाल का जवाब दे पाया जो आपके मन में बहुत दिन से आ रहा है, क्योंकि ये इसमें बहुत ज़्यादा खींचातानी चल रही है। या तो इस पौधे को लगवा देते हैं या इसको निकाल के फेंक देते हैं, दोनों में से एक बात होती है। अब आपके मन में कोई संदेह नहीं रहना चाहिए। साथियों, कंट्रोवर्शियल जो सब्जेक्ट्स होते हैं उनके ऊपर बात करना मुझे अच्छा लगता है, अपने विचार देना अच्छा लगता है, और क्योंकि मेरे पास बहुत सारे सेंसर, स्कैनर हैं, मीटर हैं मेरे पास, मैं हर चीज़ की पॉजिटिविटी नेगेटिविटी चेक कर लेता हूँ और ऐसे पौधों का भी ऑरा चेक कर लेता हूँ जहाँ पर कोई कंट्रोवर्सी होती है। मैंने 80-90% टाइम जो है चंपा के पौधे का ऑरा पॉजिटिव ही पाया है। तो आप लगाएं, कोई सीरियस बात नहीं है इसमें। और अगले वीडियो में आपके साथ फिर मुलाकात होगी हमारी एक बहुत ज़बरदस्त टॉपिक के साथ। मैंने टॉपिक की लिस्ट बनाई हुई है, जैसे जैसे मेरे पास डिमांड आती रहती है वैसे वैसे मैं वीडियो डालता रहता हूँ, बनाता रहता हूँ। आप मेरे वीडियोस को देखते रहिए, इनको लाइक करिए और चैनल को करते रहिए सब्सक्राइब जिसने नहीं किया अभी तक। और आगे बहुत अच्छे वीडियो उसमें आने वाले हैं, सीरीज़ आएगी पूरी की पूरी बहुत अच्छे वीडियोस की। अगले वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात होती है, तब तक के लिए दें आप मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू, और अपना ध्यान रखें।